साल दोजार चोबिस में होने वाले आखरी सूर्य ग्रेंड का किनकिन राशियों पर नकरात्मक परभाव पड़ेगा इसकी अधिक जानकारी लोकल 18 को देते हुए हरदवार के प्रसिद जोतिसाचारिये पंडिस शांग सेकर सर्मा बताते हैं कि सूर्य ग्रेंड 2 अक्टूबर की रात को शुरू होकर पीन अक्टूबर की सुबह तक चलेगा सूर्य ग्रेंड के दुरान कन्या मीन तुला सिंग रासी पर इसका परभाव पड़ेगा लेकिन ये परभाव उन्ही देशों में रहने वाले लोगों पर पड़ेगा जहां सूर्य ग्रेंड नजर आएगा और क्या गहते हैं हरदवार के जोतिसी सुनिये जैसा कि हम देख रहे हैं कि सूर्य ग्रेंड ऑक्टोबर को आरा है रात बोगोंबच की देरामने फढ लगपर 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 लगज़ेगा और इससे पहले आट से बारा विंटे पहले लगपर सुतकाल मानने वहां होता है जहां पर सूर्य ग्रेंड दिखाई देए आप जो राशियों की बाद पर रहे हैं तो इन राशी ओंञेसे की जो ग्रह्ट से प्रभावित हो रहे हैं और इसी तरह आपकि शिंद्राशिर अल्टर में श्टम बर राहु गज़ा लेकिन 의 उसषेदर में लोग है उनकों यहाँ पर, भारत में इन राषियों पर कोई विशेश प्रभाव नहीं पड़ेगा हां राहु, और उस प्रभाव राहु के तुका जानतर मिलता है । अगर हम आया है पैसे को छोड़ दें पैसे को हटा कर बाकी जो प्रभाव है सारे राभू देता है तो कन्या राशी वालों के लिए अचानक से कोई परिवार में घटा घड़ सकती है किसी संबंदी की या उन्ति कुछ की कोई घटा घड़ सकती है वहां से संबंदी इससे उपर चोड़ने का योग चम्रावा है इसी तरह अगर तुला राशी की बात करें तो छटे स्थान पर राभू का गोंचर जैसे मने पहले भी बताया है यह समय जब तक राभू आपके छटे स्थान पर रहेगा तो कुछ ना कुछ रोग आपको देता रहेगा कुछ दिंख ही पुजाओगी दो जैसे आपके रिपोर्ट बहुत नहीं आता है और विमारी उसना कुछ लगी ज्याइए और अगर मबात करें सिंग राशी की सिंग राशी से रचन पर राभू अस्टम राभू यहां पर आपके जीवंसाति के स्वास्ते को लेकर समय रहेगे जीवंसाती को यदि आपक गर्भति मैला तो इस समय और जो बहर मिकब रहे है यूवक्त या जो भी बहर बाहन पे चल रहे हैं उनको ज्याना रखना है कि इस राशी वाले जो मैंने से लिए राशी कल लाशी कन्या राशी और पीब राशी एकसी दूर घुक्तना के लिए वञड़ें